आपने पहले मुर्गी आई या अंडा ये बहस पहले भी सुनी होगी जिग्यासु लोगों के दिमाग में हमेशा से ये प्रश्ण गुमता रहा है कि पहले अंडा आया या मुर्गी अगर अंडा पहले आया तो अंडा दिया किसने और अगर मुर्गी पहले आई तो बीना अंडे के कैसे आई? अंडे का फंडा क्या है? बोलिवुर्ड की हिट फिल्म जोडी नबर वन में पहले मुर्गी या अंडा इस बहस पर एक गाना भी बन चुका है ये प्रश्ण हमें शाही सोद का विसे रहा है हिंदी में छपने वाली अधिकतर मीडिया साइट कह रही है कि इसका सही जवाब मिल गया है लेकिन रूखिये क्या ये सही जवाब है? अधिकतर मीडिया साइटों ने सही जवाब कहकर पल्ला जाड़ दिया है लेकिन वास्ता में सही जवाब बहस में खो गया है जिसे डुढने की हम यहां कोशिश करेंगे शेफिल्ड और वारविक विश्व विध्याले के विध्यानिकों ने एक टीम इस विशव पर लंबे समय से काम कर रही थी काफी रिसर्च करने के बाद विध्यानिकों ने तीन चार साल दावा किया है कि धर्ती पर अंडे से पहले मुर्गी का जन्म हुआ था इस दुनिया में पहले अंडा आया है या फिर मुर्गी आई है इस सवाल के जवाब में वज्ञानिकों ने रिसर्च की तो पता चला कि ओवो क्लाइडिन नाम का एक प्रोटीन अंडे के खोल के निर्माण में बहुत ही महत्वपुर्ण होता है और ये प्रोटीन केवल और के के अंडा शय में पेदा होता है इसलिए हम कह सकते है कि मुर्गी पहले आई ना की अंडा लेकिन फिर मुर्गी कहां से आई तो फिर मुर्गी किसी अन्य मुर्गी जैसे जीव के अंडे से आई होगी लेकिन फिर सवाल ये बनता है कि वो जीव पहले आया या उसका अंडा और ये प्रश्णा कुछ इस तरह से ही गुमता रहेगा। सच बात तो ये है कि यदि हम वर्तमान में पाये जाने वाले मुर्गी की बात कर रहे हैं तो हम 100% दावे से कह सकते हैं कि मुर्गी पहले आई। लेकिन मुर्गी कहां से आई? जहां से मुर्गी आई वो प्रक्रिया फिर से इस अंतहिन समय चक्र का हिस्सा भर है। हम कह सकते हैं कि वर्दमान में पाये जाने वाली मुर्गी मुर्गी जैसे किसी जीव के अंडे से आई और वो मुर्गी जिसा जीव जैसे की जंगली मुर्गी और अपने जैसे किसी जीव के अंडे से आई वय्यानिक शोदों से पता चलता है कि करोडों साल पहले पृत्वी पर जीवन एक कोशिय जीव जैसे अमीबास से शुरू हुआ उसके बाद विकास के चलते जीव में अनेक बगलाव होते हैं और इन करोडों सालों में करोडों अन्य जीवों की उत्पत्ती हुई तो आप समझ गए ना कि ये प्रश्ण केवल बहस का नहीं लेकिन इस दर्ती पर जीवन चक्र को समझने का माध्यम भी है तो दोस्तों आपको इस वीडियो में से कौन सी बात सबसे ज़्यादा पसंद आई आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए ताकि हर एक इंट्रेस्टिंग वीडियो आप तक पहुँचते रहे थेंक यू सो मच